मैं विश्वजीत आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel plant academy पर। हम लोग exemplar का बाइनोमियल को बना रहे थे, ओके। ये बाइनोमियल का लॉन्ग क्वेश्चन है। इसके बाद आप बच्चे का हमारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को खुद से बनाने हैं। अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है, हम उस प्रॉब्लम को दूर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व से। तो इसके सॉल्यूशन को देखते हैं क्या कह रहा है। If p is real number, ठीक है, and if the middle term in the expansion of this is eleven twenty, find p। कोई बात नहीं, तो गिवन क्या है हमारे पास, तो गिवन हो गया हमारे पास p by two plus two का टू दी पावर एट, ठीक है। तो टोटल टर्म कितना होगा एक्सपेंशन में, total term in the expansion, in expansion कितना होगा, तो टोटल टर्म इन एक्सपेंशन नाइन होगा। तो अब देखिए टोटल टर्म नाइन है, इसका मतलब एक मिडिल टर्म रहा होगा, है ना, ओके। तो यहाँ पर मिडिल टर्म क्या होगा भाई, तो मिडिल टर्म हो जाएगा हमारा n plus one by two, that means fifth term हमारा मिडिल टर्म होगा, ठीक है। अब फिफ्थ टर्म क्या होगा ये निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि फिफ्थ टर्म हमारा किसके बराबर है, एक सौ बीस के बराबर है। तो therefore, therefore according to question T five जो है, टी फाइव दिया हुआ है इलेवन ट्वेंटी के बराबर है। टी फाइव का वैल्यू क्या हो जाएगा, eight C four into P by two का होल पावर क्या हो जाएगा, eight minus four four into two to the power four बराबर ग्यारह सौ बीस। अब यहाँ से सॉल्व करके वैल्यू निकाल लेना है आप लोगों को पी का, ये आप लोगों से बन जाएगा, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है question, so that middle term in the expansion of this is this. इसमें दिखाना है कि ये इसका मिडिल टर्म है, ठीक है। तो इसके सॉल्यूशन की बात करें अगर, तो गिवन क्या हो गया हमारे पास, गिवन हो गया है x minus one by x का whole power two n. Total term in expansion कितना होगा, टोटल टर्म इन एक्सपेंशन कितना होगा, two n plus one, that is odd number of term है, that is total term, total term is odd. अगर टोटल टर्म ऑड है इसका मतलब क्या होगा जल्दी से बताइए। इसका मतलब ये हो गया कि एक मिडिल टर्म होगा, देयरफॉर टोटल टर्म क्या है, ऑड, देयरफॉर मिडिल टर्म क्या होगा भाई, तो मिडिल टर्म होगा हमारा two n plus one plus one by two, that means एन प्लस वनथ टर्म हमारा मिडिल टर्म है। Therefore T N plus one निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा, two N C N into x to the power n minus two n minus n, n into कितना हो जाएगा, माइनस वन बाय एक्स का होल पावर एन, ऐसा होगा। ठीक है, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आगे देखें तो क्या हो जाएगा, इसको जब सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा factorial n by factorial r factorial n minus r, ठीक है, factorial n into x to the power n into minus one to the power n, अब बाई कितना हो जाएगा x to the power n, तो x to the power n x to the power n तो कैंसिल आउट हो गया। लाना क्या हम लोगों को, तो लाना हम लोगों को इस फॉर्म में है, ध्यान दीजिएगा, one into three into five two n minus one into minus two का पावर एन लाना है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब क्या करते हैं यहाँ पर फैक्टोरियल टू एन को क्या लिख सकते हैं, one into two into three into four dot dot into two n minus one into two n, अब बाय क्या हो जाएगा factorial n into factorial n into minus one का पावर एन। ठीक है, थोड़ा सा और इसे आगे सॉल्व कर दें, इसमें इवन वाले को निकाल लेते हैं, two into four into six कहाँ तक जाएगा, तो इंटू टू एन तक। ऑड वाला क्या बचेगा, one into three into five से कहाँ तक होगा, into two n minus one. ठीक है, अब by factorial n into factorial n into कितना हो जाएगा, minus one to the power n, ऐसा लिख सकते हैं। अच्छा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखें अगर यहाँ पर तो क्या क्या आ सकता है, यहाँ से सबसे टू निकाल सकते हैं कॉमन, ओके, सबसे अगर टू कॉमन निकाल ले अगर यहाँ तो क्या होगा, तो हम लोगों को पता है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक में टोटल कितने टर्म्स हैं, एन टर्म्स हैं। सबसे टू कॉमन निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा, two to the power n. यहाँ क्या बचेगा, one into two into three, actually common नहीं आ रहा है, सबके टू को निकालेंगे तो वो आपस में मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा, two to the power n. यहाँ पर मल्टीप्लाई होकर क्या बचेगा, इंटू एन। ठीक है, फिर यहाँ क्या होगा, one into three into five into dot dot into two n minus one, okay, by factorial n factorial n, ऐसा हो जाएगा। ठीक है, इंटू माइनस वन का पावर एन। ठीक है, अब देखिए, अब ये one into two into three into n तक जो है, इसका मतलब ये क्या हो गया, फैक्टोरियल एन है ना, तो ये फैक्टोरियल एन, ये फैक्टोरियल एन, तो ये इसके साथ हो जाएगा कैंसिल आउट, तो क्या बचेगा, two to the power n. ठीक है, फिर into one into three into five, ठीक है, into dot dot into two n minus one, ऐसा होगा, by factorial n into minus one का पावर एन। अब देखें यहाँ पर two to the power n into minus one पे पावर एन, इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं one into three into five dot dot into two n minus one by factorial n into minus two का होल पावर एन, ऐसा लिख सकते हैं। ये बन गया हमारा क्वेश्चन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन कंप्लीट। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को। बोल रहा है find n in the binomial this if the ratio of seventh term from the beginning to the seventh term from the end is one by six. Okay, तब सॉल्यूशन की बात करते हैं यहाँ पर। फिर हमारे पास गिवन क्या है भाई, तो गिवन है cubic root of two plus one by cubic root of three का होल पावर एन, ठीक है। तो टोटल टर्म कितने हो गए एक्सपेंशन में, टोटल टर्म इन एक्सपेंशन कितना होगा, total term n plus one होगा। तो therefore seventh term from end, end से जो है, है ना, seventh term from the end, अंत से जो सेवन्थ टर्म होगा वो क्या होगा, n minus r plus one, पढ़े थे ना, तो सॉल्व कर देंगे तो क्या हो जाएगा ये, जल्दी से बताइए। तो n minus fifth term from beginning, from beginning, okay, यानी कि seventh term from the end जो है n minus fifth term from the end है, बिगिनिंग से n minus fifth term from the beginning होगा। According to question seventh term from beginning, ठीक है, बिगिनिंग से सेवन्थ टर्म अब by seventh term from end, end से जो सेवन टर्म है इसका रेशियो कितना दिया हुआ है, वन बाई सिक्स दिया हुआ है ना। Seventh term from the beginning और seventh term from the end का रेशियो कितना दिया हुआ है, वन बाई सिक्स। तो सेवन्थ टर्म बिगिनिंग से इसका मतलब ये हो जाएगा क्या, टी सेवन, और seventh term from the end जो है इसको हम लोग लिख सकते हैं n minus fifth term फ्रॉम बिगिनिंग, ऐसा लिख सकते हैं हम लोग। ये किसके बराबर है, वन बाय सिक्स के बराबर है। तो T six seven that means ये बन गया T seven by T N minus five is equals to one by six. T seven को क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ से देख सकते हैं पावर कितना दिया हुआ है, एन, ठीक है। तो टी सेवन को क्या लिखेंगे, एन सी सिक्स इंटू, फिर ये क्या होगा, क्यूबिक रूट ऑफ टू, तो इंटू हो जाएगा क्यूबिक रूट ऑफ टू का पावर कितना होगा, एन माइनस सिक्स इंटू, फिर क्या दिया हुआ है, one by cubic root of three into one by cubic root of three का होल पावर क्या हो जाएगा, सिक्स बाय, फिर देखिए N T N minus five का वैल्यू क्या होगा, N C N minus six into cubic root of two का पावर क्या हो जाएगा भाई, इस दोनों का डिफरेंस तो क्या हो जाएगा six into one by cubic root of three का पावर क्या हो जाएगा भाई, तो N minus six, okay, is equals to one by six. अब यहाँ से आप इसे सॉल्व कर लेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, तो हम लोगों को पता है, क्या पता है हम लोगों को, एन सी आर ये N C N minus R दोनों आपस में बराबर होता है ना, एन सी एक्स या एन सी आर बराबर होता है N C N minus R, पता है ना हम लोगों को, ये दोनों आपस में इक्वल होता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो N C six N C N minus six ये दोनों आपस में इक्वल, कैंसिल आउट। अब देखिए cubic root of two cubic root of two, तो ये ऊपर घट जाएगा, तो क्या हो जाएगा भाई, क्यूबिक रूट ऑफ टू का पावर एन माइनस बारह, यहाँ पर क्यूबिक रूट ऑफ सिक्स, यहाँ पर cubic root N minus six, ठीक है। तो ये अगर ऊपर लेके जाएंगे इसको भी, अगर ये इसके साथ माइनस होगा, ये हम लोग ऐसा लिख सकते हैं क्यूबिक रूट ऑफ थ्री का पावर एन माइनस सिक्स ऊपर चला जाएगा by cubic root of three का power six is equals to one by six, ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ से अगर सॉल्व करें तो ये हो जाएगा two to the power N minus बारह बाई थ्री इंटू, ये भी देखिए cubic root of three cubic root of three दोनों घट जाएगा तो एन माइनस बारह क्या हो जाएगा, three to the power N minus बारह by three is equals to six to the power minus one. ये दोनों मल्टीप्लाई हो करके ये ऐसा लिख सकते हैं six to the power N minus बारह by three is equals to six to the power minus one, therefore N minus बारह by three is equals to minus one. अब यहाँ से एन का वैल्यू आ जाएगा आपके पास फिफ्टीन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बन गया, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को देखते हैं। Question, in the expansion of x plus a to the power n If the sum of odd terms denoted by O and the sum of even terms denoted by E, तो प्रूव करना O square minus E square is equals to x square minus a square का होल पावर एन। ओके, चलिए इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं हम लोग। ठीक है, क्या गिवन है भाई? तो गिवन है हम लोगों के पास x प्लस ए का होल पावर एन। देयरफॉर हम लोगों को पता है कि x प्लस ए के होल पावर एन का वैल्यू क्या होगा, n C naught x to the power n plus n C one x to the power n minus one into a plus n C two into x to the power n minus two into a square. इस तरह से आगे बढ़ेंगे तो लास्ट में क्या होगा, n C n into a to the power n. ठीक है, अब देखिए odd terms, sum of odd terms जो है वो ओ से डिनोट किया जा रहा है, तो according to question O equals to क्या हो जाएगा, sum of odd terms, sum of odd terms को ओ से डिनोट करेंगे। तो ओ का वैल्यू क्या होगा भाई, तो ऑड टर्म्स क्या होगा, पहला वाला टर्म, पहला के बाद क्या होगा, तीसरा वाला, तीसरा के बाद पांचवा वाला, इस तरह से चलता रहेगा। तो पहला टर्म क्या होगा, n C naught into x to the power n. पहला के बाद क्या होगा, तीसरा क्या होगा, n C two x to the power n minus two into a square. फिर क्या होगा, जल्दी से बताइए, तीसरा के बाद क्या होगा, पांचवा होगा, तो पांचवा होगा तो क्या होगा, n C four x to the power n minus four into a to the power four dot dot, ये चलता रहेगा ऑड टर्म्स का सम। ठीक है, एंड देखिए sum of even terms, even terms को हम लोग डिनोट करते हैं ई से, तो फिर एंड, एंड ई बराबर क्या हो जाएगा, sum of even terms, even terms क्या होगा, एन सी वन वाला, n C one into x to the power n minus one into a, N C one के बाद क्या होगा, n C three x to the power N C one के बाद क्या होगा, इवन टर्म्स में एन सी थ्री होगा, x to the power n minus three into a cube. क्यों होगा, क्योंकि थ्री के बाद यही ना फोर्थ मिलेगा, तो एन सी टू है तो यहाँ पर क्या होगा, एन सी थ्री होगा। फिर एन सी थ्री के बाद क्या होगा, n C five a to the power n minus five into sorry x to the power n minus five into a to the power n minus five plus, इस तरह से चलता रहेगा। ओके, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए, अब दिखाना हम लोगों को O square minus E square equals to x square minus a square का होल पावर एन। ओके, तब एक नंबर की बात करते हैं। एल एच एस क्या है, एल एच एस हमारा O square minus E square, तो O square minus E square को क्या लिखेंगे हम लोग, तो ओ माइनस ई into O plus E ऐसा लिखेंगे। तो ओ माइनस ई करेंगे तो क्या होगा आप बताइए ज़रा। तो ओ माइनस ई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये तो हो जाएगा N C naught x to the power n, ठीक है। फिर जब माइनस करेंगे यानी कि ओ माइनस ई करेंगे तो इसका मतलब ये वाला माइनस आएगा, तब तो ये हो जाएगा N C one x to the power n minus one into a. फिर इसके बाद तो इवन वाला एक लिख देते हैं एन सी टू, ठीक है, x to the power n minus two into a square. N C two के बाद क्या होगा, एन सी थ्री वाला क्या हो जाएगा, फिर निगेटिव हो जाएगा क्योंकि ओ माइनस ई है, तो माइनस क्या हो जाएगा N C three into x to the power n minus three into a cube. इस तरह से ये चलता रहेगा। ओके, अब देखिए O plus E, O plus E का मतलब क्या हो गया, odd plus even. Odd plus even करेंगे तो क्या हो जाएगा, कंप्लीट ये पूरा आ जाएगा, ये पूरा आ जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, एक्स प्लस ए का whole power n. That means O plus E का वैल्यू क्या हो जाएगा, एक्स प्लस ए का होल पावर एन। अब यहाँ से यहाँ तक को देखें तो इसको क्या लिख सकते हैं, तो प्लस माइनस प्लस माइनस चल रहा है, तो इसे लिख सकते हैं हम लोग एक्स माइनस ए का whole power n into x plus a का होल पावर एन। जब इसको फिर सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, x square minus a square का होल पावर एन आ गया हमारा आर एच एस। ओके, चलिए एक क्वेश्चन नंबर वन क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, क्या है, four O E equals to x plus a का power two n minus x minus a का पावर टू एन। चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्या है ध्यान दीजिएगा, फोर ओ ई ध्यान दीजिएगा, टू की बात करते हैं तो आर एच एस क्या है, सॉरी सॉरी एल एच एस क्या है, एल एच एस है हमारा फोर ऑड इंटू इवन, ठीक है। तो ऑड इंटू इवन को क्या लिख सकते हैं जल्दी से बताइए तो, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं ऑड प्लस इवन का होल स्क्वायर और माइनस ऑड माइनस इवन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं। जैसे फोर ए बी को लिख सकते हैं ना हम लोग, ए प्लस बी का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर ऐसा लिख सकते हैं। तो फोर ऑड इंटू इवन को क्या लिख सकते हैं, ऑड प्लस इवन का whole square minus odd minus even का होल स्क्वायर। फिर उसी तरह से देखिए ऑड प्लस इवन, देखिए ऑड प्लस इवन था यहाँ पर और ये क्या था ऑड माइनस इवन। तो हम लोगों को पता है ऑड प्लस इवन का वैल्यू क्या होगा, एक्स प्लस ए का होल पावर एन का स्क्वायर और माइनस ऑड माइनस इवन का वैल्यू क्या होगा, एक्स माइनस ए का होल पावर एन का स्क्वायर। फिर इसे जब सॉल्व कर देंगे तो ये बन गया हमारा एक्स प्लस ए का whole power two n minus x minus a का होल पावर टू एन और ये हो गया हमारा आर एच एस। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा फिफ्टीन कंप्लीट। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को।
बोल रहा है if x to the power p occurs in the expansion of this, इसके एक्सपेंशन में x to the power p है तो प्रूव करना है coefficient, prove that its coefficient is this. तो अच्छा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं। लेट आरथ टर्म हैज, मान लेते हैं कि rth term has x to the power p, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। किसमें? तो in the expansion of, in the expansion of x square plus one by x का होल पावर टू एन, ठीक है, इसके एक्सपेंशन में हमारा x to the power p है। तो देयरफॉर यहाँ से जब निकालेंगे वैल्यू टी आर, तो देयरफॉर टी आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। तो देयरफॉर टी आर का वैल्यू हो जाएगा two n C r minus one into x square का पावर क्या हो जाएगा, two n minus r plus one into one by x का पावर क्या हो जाएगा, आर माइनस वन, ऐसा होगा। ओके, अब यहाँ से सॉल्व कर इसको क्या लिख सकते हैं, two n C r minus one into x to the power four n minus two r plus two into one by x का पावर क्या लिख सकते हैं, आर माइनस वन, ठीक है। फिर यहाँ से हो जाएगा ये two n C r minus one into, ये ऊपर जाएगा तो माइनस होगा, माइनस होगा तो ये क्या बन जाएगा, x to the power four n minus three r plus three, ऐसा बन जाएगा। अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसी टर्म के पास x to the power p है, तो according to question four n minus three r plus three is equal to क्या हो जाएगा। फिर देखिए तो यहाँ से हम लोगों के पास आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, आर का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास four n minus three minus p plus three by three, ठीक है। अब देखिए आरथ टर्म जो था इसी के पास है हमारा x to the power p, ठीक है, और आर का वैल्यू क्या हो गया, four n minus p plus three by three, ठीक है। तो therefore, therefore, therefore T four n minus p plus three by three is equal to कितना हो जाएगा, two n C r minus one, r का जगह क्या होगा, four n minus p plus three by three minus one into x to the power क्या हो जाएगा, पी, क्योंकि ये पूरा का वैल्यू किसके बराबर है, पी के बराबर है। ओके, तो therefore, therefore coefficient of, Coefficient of x to the power p जो हो जाएगा ये क्या होगा, two n C four n minus p plus, तो माइनस थ्री करेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, फोर एन माइनस पी ही बचेगा, ठीक है। Four minus three plus three यहाँ से तो कट जाएगा, ये जब यहाँ आएगा तो ठीक है, तो four n minus p by three. अब देखिए एन सी आर तभी वैलिड होता है जब आर एक इंटीजर हो, तो अगर यहाँ पर ये four n minus p by three का फॉर्म आ रहा है तो ये निश्चित है कि एक इंटीजर ही रहा होगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग यहाँ पर ये पक्का है कि इंटीजर ही रहा होगा और इसी को मान करके आगे बढ़ा रहे हैं। तो फैक्टोरियल क्या हो जाता है, एन सी आर क्या होता है, factorial n by factorial r, तो four n minus p by three factorial n minus r, n minus r करेंगे तो क्या हो जाएगा, two n minus four n minus p by three, ठीक है। अब इसको जब सॉल्व कर दीजिएगा तो factorial two n by factorial four n minus p by three into factorial क्या हो जाएगा, six n minus four n क्या हो जाएगा, two n plus p by three, ठीक है। यही हम लोगों को प्रूव करना था, four n minus p by three, two n plus p by three इसका कॉफिशेंट होगा जो हम लोग बना चुके हैं, ठीक है। अब देखते हैं फिर नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन का, बाकी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को खुद से बनाने हैं। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे सीक्वेंस एंड सीरीज को, ठीक है, सीक्वेंस एंड सीरीज स्टार्ट करेंगे बहुत जल्द, ओके। चलिए पढ़ते हैं इसके आगे क्या कह रहा है question. Find the term independent of x, x से इंडिपेंडेंट टर्म चाहिए in the expansion of this, okay, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखते हैं गिवन क्या हो गया भाई हमारे पास, तो गिवन हो गया हमारे पास one plus x plus two x cube into क्या है, three by two x square minus one by three x का पावर नाइन, ऐसा है। अच्छा, अब देखिए इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स चाहिए तो वन किसके साथ इधर मल्टीप्लाई होगा तो एक्स इंडिपेंडेंट आएगा कांस्टेंट वाले के साथ। एक्स किसके साथ गुना होगा इस साइड तो इंडिपेंडेंट टर्म आएगा वन बाय एक्स के साथ। टू एक्स क्यूब किसके साथ गुना होगा इसमें तो वन बाय एक्स क्यूब के साथ, तभी इंडिपेंडेंट टर्म आ पाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसको कैसे क्या किया जाए, तो पहले ये देखना है हम लोगों को इसमें जो है कौन सा टर्म इंडिपेंडेंट टर्म है।
ठीक है ना। क्योंकि वन किसके साथ मल्टीप्लाई होगा भाई, तो वन को गुना होना पड़ेगा किसी कांस्टेंट के साथ। कांस्टेंट मतलब इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स। एक्स को किसके साथ मल्टीप्लाई होना पड़ेगा भाई, तो एक्स को मल्टीप्लाई होना पड़ेगा हम लोगों को वन बाय एक्स के साथ, इसका मतलब x to the power minus one के साथ। एक्स क्यूब को किसके साथ गुना होना पड़ेगा इसमें भाई, तो वन बाय एक्स क्यूब के साथ या फिर x to the power minus three के साथ, तभी क्या होगा, पॉसिबल होगा क्या, constant term independent of x. ठीक है, तो देखते हैं इसमें मान लेते हैं लेट, ध्यान दीजिएगा, let rth term has x to the power zero in किसमें, थ्री बाई टू के x square minus one by three x के पावर नाइन में, है ना, x to the rth term के पास x to the power zero है। देयरफॉर टी आर निकाले रहे तो टी आर क्या हो जाएगा, nine C r minus one, three by two x square का पावर क्या हो जाएगा, nine minus r minus one, तो क्या हो जाएगा, ten minus r into minus one by three x का पावर क्या हो जाएगा, आर माइनस वन। ठीक है, आगे जब प्रोसीड करेंगे तो nine C r minus one into कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू का power ten minus r into फिर कितना हो जाएगा <coughs> माइनस वन का पावर आर माइनस वन। अब देखिए ये x का पावर क्या हो जाएगा भाई, तो twenty minus two r, twenty minus two r into यहाँ पर वन बाय एक्स का पावर क्या हो जाएगा, तो minus x to power r minus one, और ये माइनस वन बाई थ्री होगा, यहाँ पर माइनस वन नहीं होगा, माइनस वन बाई थ्री होगा। ठीक है, अब यहाँ से अगर आगे बढ़े तो nine C r minus one into three by two का power ten minus r into फिर कितना हो जाएगा, माइनस वन बाई थ्री का पावर आर माइनस वन, फिर ये घटाएंगे इधर तो कितना हो जाएगा, x to the power twenty one minus three r. ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, twenty one minus three r किसके बराबर हो जाएगा, ज़ीरो, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, सेवन। इसका मतलब क्या हो गया कि सेवन्थ टर्म के पास, ध्यान रखिएगा, सेवन्थ टर्म के पास x to the power zero मिलेगा। ठीक है, अगर इसको एक्सपेंड करना पड़ता तो पूरा नाइन तक एक्सपेंड करते तभी पता चल पाता, इसलिए नाइन तक एक्सपेंड नहीं किए हम, यहाँ पर इस रूप में लेके चले। ठीक है, अब देखिए देयरफॉर टी सेवन निकाल लेंगे तो टी सेवन क्या हो जाएगा, nine C eight into three by two का power three into minus one by three का पावर हो जाएगा हमारा टी सेवन। जब रखेंगे तो कितना हो रहा है, अच्छा है यहाँ तो एट कैसे लिख दिए भाई, सिक्स होगा, यहाँ पर क्या होगा, nine C six into three by two का पावर कितना है, ten minus r, three minus one by three का पावर क्या हो जाएगा, सेवन माइनस वन कितना हो जाएगा, सिक्स। ठीक है, फिर उसी तरह से यहाँ पर मान लेंगे कि लेट पीएथ टर्म हैज, क्या चाहिए दूसरा वाला में, तो x to the power minus one वाला एक टर्म चाहिए, तो pth term has x to the power minus one in the expansion of, in the expansion of किसमें, three by two x square minus one by three x cube में, three by two x square minus one by three x, यही है ना, minus one by three x का पावर नाइन में। तो देयरफॉर यहाँ पर टी पी निकाल ले रहे हैं, टी पी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, nine C P minus one into three by two x square का पावर क्या हो जाएगा, ten minus P into minus one by three x का पावर क्या हो जाएगा, पी माइनस वन। ठीक है, फिर आगे बढ़ाते हैं तो क्या हो जाएगा, nine C P minus one into three by two का power ten minus P into minus one by three का power P minus one into x to the power क्या हो जाएगा, ट्वेंटी माइनस टू पी। ठीक है, फिर देखिए एक्चुअली होगा क्या, ध्यान दीजिएगा, x to the power minus twenty minus two P, फिर ये हो जाएगा वन बाई एक्स का पावर पी माइनस वन, तो ये हो जाएगा nine C P minus one into three by two का power ten minus P into minus one by three का power P minus one into x to the power twenty one minus three P. तो आप देखिए जो यहाँ पर है वही फॉर्म यहाँ पर है, सिर्फ ये आर के टर्म में है, N C R minus one, nine C P minus one. ठीक है, फिर क्या है, this x to the power twenty one minus three r, x to the power twenty minus twenty one minus three P, ऐसा है ना। तो यहाँ पर फिर इस तरह से आगे बढ़ करके लिखने का ज़रूरत नहीं है हम लोगों को। ठीक है, यहीं पर क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, यहीं पर हम लोगों को क्या करना है बता रहे हैं, जस्ट एक मिनट।
इसे हटा दे आपके पास से ताकि आपको समझ में आ चुका है कि सेम पैटर्न चला है। तो अब यहाँ पर उसी तरह से पी एच टर्म नहीं मानेंगे, फिर लिख देंगे कि एंड अगर हम लोगों को क्या चाहिए twenty x to the power, हम लोगों को चाहिए कि twenty one minus three r किसके बराबर हो, तो एक टर्म चाहिए x to the power minus one के बराबर, तो माइनस वन कर देंगे तो आर बराबर कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू बाई थ्री, ठीक है, ट्वेंटी टू बाई थ्री। तो since twenty two by three term is not possible, is not possible, क्यों? क्योंकि फर्स्ट टर्म हो सकता है, सेकेंड टर्म हो सकता है, थर्ड टर्म हो सकता है, twenty two by three term तो पॉसिबल नहीं होगा। इसका मतलब क्या होगा, इसके एक्सपेंशन में कभी x to the power minus one नहीं आएगा, ठीक है। फिर एक टर्म है x to power minus three, फिर उसी तरह से आगे बढ़ते हैं कि and also, and also twenty one minus three r is equals to minus three, तो आर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा एट। इसका मतलब क्या होगा कि eighth term has, that is eight term has x to the power minus three, तो देयरफॉर टी एट निकाल लेंगे, तो टी एट निकाल सकते हैं अब हम लोग, तो टी एट निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, फिर इसी पे वैल्यू रखना पड़ेगा, क्या हो जाएगा नाइन सी सेवन, ठीक है, नाइन सी सेवन इंटू फिर क्या हो जाएगा थ्री बाई टू का पावर, थ्री बाई टू का power two, three by two का power two into minus one by three, minus one by three का पावर क्या होगा r minus one, seven into फिर क्या होगा x to the power twenty one minus three r है into x to the power minus three होगा। अब समझ में आ गई बात। अब देखिए, अब हम लोगों को चाहिए find the term independent of x in the expansion of this, ठीक है। तो the term independent of x, the term independent of x क्या होगा, तो अब ये बताइए वन किसके साथ मल्टीप्लाई होगा, कांस्टेंट टर्म के साथ। कांस्टेंट टर्म क्या आ रहा है, तो कांस्टेंट टर्म आ रहा है हमारे पास ये, नहीं ना आ रहा है, तो वन इसके साथ मल्टीप्लाई होगा इस वाले के कांस्टेंट टर्म के साथ, तो यही रहेगा हमारा जो कांस्टेंट टर्म है नाइन सी सिक्स, क्या हो जाएगा यहाँ पर nine C six into three by two का पावर क्या आ रहा है थ्री, into minus one by three का पावर सिक्स। ये हो गया हमारा कांस्टेंट टर्म मल्टीप्लाइड होगा। फिर देखिए अभी देखे थे वन बाई एक्स से मल्टीप्लाई होना चाहिए इसमें, और वन वाला one by x term possible नहीं है, कोई मतलब नहीं, ये किसी से मल्टीप्लाई नहीं होगा। एक्स क्यूब किसके साथ मल्टीप्लाई होने से आएगा, x to the power minus three, ठीक है, तो x to power minus three के साथ मल्टीप्लाई करने से आ जाएगा। तो जब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, टू इसके साथ सिर्फ मल्टीप्लाई हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस टू, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर माइनस टू इंटू ये वाला कॉफिशेंट हो जाएगा, तो minus two into nine C seven into three by two का whole square into minus one by three का पावर सेवन। ये हो गया हमारा the term independent of x. अब आप लोग इसे सॉल्व कर लीजिएगा। आज हम बाइनोमियल का द एंड करते हैं। आप इलेवेंथ के किसी भी क्वेश्चन को अब आप सॉल्व कर सकते हैं, इतना बता चुके हैं सारा क्वेश्चंस को लेकर के। NCERT के सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस डिस्कस कर चुके हैं, फिर exemplar के सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे सीक्वेंस एंड सीरीज को। आपके पास वीडियो भी अब रेगुलर रूप से हम अपलोड किया करेंगे, अब लापरवाही नहीं होगा, थोड़ा वक्त का थोड़ा प्रॉब्लम था जो अब सारा कुछ अरेंज हो चुका है। तो आशा करते हैं कि आपके पास सारा वीडियो रेगुलर रूप से पहुंचेगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में सीक्वेंस एंड सीरीज को स्टार्ट करते हुए। तब तक आप लोग पढ़ते रहिए, खुश रहिए, बाय बाय।